Chandragupta Maurya, मौर्य साम्राज्य के संस्थापक, जिन्होंने अखंड भारत का सपना देखा और उसे साकार भी किया। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जिस राजा ने पूरे भारत पर विजय प्राप्त की, उसकी मृत्यु आज भी इतिहास के पन्नों में एक गूढ़ पहेली बनी हुई है? क्या चंद्रगुप्त ने सच में संन्यास लेकर भूख से अपनी जान दी थी, या इस कहानी के पीछे कोई गहरा राज छिपा है? चंद्रगुप्त मौर्य, जो कभी एक साधारण लड़का था, चाणक्य की शिक्षाओं और अपनी अद्वितीय साहसिकता के बल पर भारत के सबसे बड़े सम्राट बने। एक महान योद्धा, रणनीतिकार और न्यायप्रिय शासक। लेकिन इतनी महान ऊंचाइयों को छूने वाला सम्राट आखिर अचानक अपनी शक्ति और वैभव को छोड़कर संन्यास क्यों ले लिया? ऐसा कहा जाता है कि चंद्रगुप्त ने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म अपना लिया और दक्षिण भारत के श्रवण बेलगोला में एक गुफा में जाकर तपस्या शुरू की। क्या ये उनके जीवन का अंत था या कुछ और? इतिहासकार बताते हैं कि चंद्रगुप्त ने भूख हड़ताल करके प्रायोपवेश नामक जैन प्रथा के तहत अपना शरीर त्याग दिया। लेकिन कई इतिहासकार और विशेषज्ञ मानते हैं कि यह कहानी अधूरी हो सकती है। क्या कोई राजनीतिक षड्यंत्र था या ये महज एक धार्मिक निर्णय था? क्या वाकई एक महान योद्धा और सम्राट इस तरह शांतिपूर्ण ढंग से अपना अंत चुन सकता है? कुछ इतिहासकारों का मानना है कि चंद्रगुप्त की मौत से जुड़ी कहानियां उनके वास्तविक अंत को छिपाने के लिए घड़ी गईं। क्या मौर्य सम्राट का असली अंत किसी राजनैतिक विद्रोह का परिणाम था या उनका आत्मसमर्पण आध्यात्मिक मुक्ति की ओर एक कदम था? तो क्या चंद्रगुप्त मौर्य की मौत सचमुच रहस्यमय थी या हम केवल इतिहास के उन धुंधले पन्नों में खो गए हैं? इस गूढ़ पहेली का उत्तर शायद आज भी कहीं छिपा हुआ है। आपको क्या लगता है? कमेंट में बताएं कि चंद्रगुप्त मौर्य का अंत क्या वाकई साधारण था या इसके पीछे छुपी है एक अनकही।